durg जिले में बह रही शिवनाथ और आमनेर नदी के अत्यधिक पानी भराव चलते आई बाढ़ के पानी से फसलों को हुए नुकसान पर विभागीय अधिकारी जांच में जुटे हैं। जिले के शिवनाथ एवं आमनेर नदी में पिछले दिनों आई बाढ़ से 801.5 हेक्टेयर की धान, अरहर, सोयाबीन, उड़द एवं मूंग फसल को क्षति पहुंची है, मगर इससे प्रभावित किसानों को मुआवजा नहीं मिल पाएगा। आपको बता दें, कृषि विभाग के अनुसार 26 प्रतिशत से अधिक नुकसान किसी भी फसल को नहीं हुआ है, जबकि 33 प्रतिशत से अधिक नुकसान की स्थिति में ही मुआवजा मिलता है। इस संबंध में बता दें कि कृषि विभाग के अधिकारियों के अनुसार जिले के धमधा विकासखंड अंतर्गत बाढ़ से उड़द के 31 हेक्टेयर की फसल प्रभावित हुई। उक्त फसल को 26 प्रतिशत तक का ही नुकसान पहुंचा है। साथ ही उद्यानिकी फसलों का सर्वे जारी है। अब तक नजरी आकलन के अनुसार durg विकासखंड में उनहत्तर किसानों के उनचास हेक्टेयर में लगी बैगन, बरबट्टी, कुंदरू, गोभी, करेला, केला, मिर्च, टमाटर, परवल, गलका, लौकी आदि की फसल को क्षति पहुंची है। धमधा विकास खंड में कुछ ग्रामों का ही नजरी आकलन आया। इसमें इकसठ किसानों के पंद्रह हेक्टेयर में लगी विभिन्न प्रकार की उद्यानिकी फसलों को नुकसान हुआ है और पाटन में किसी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ। इस पर विभागीय अधिकारियों का कहना है कि फील्ड में जाकर वास्तविक नुकसान का आकलन किया जा रहा है, जिसकी report आने पर ही फसलों को कितनी प्रतिशत क्षति पहुंची है ये स्पष्ट हो पाएगा। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.